एक बार फिर धूम चार को लेकर एक और नई अफवाह सामने आ गई है और गपशत गली में फिल्म को लेकर एक नई बल की एक साथ तीन तीन अफवाहें घूम रही है लेकिन अब चिंगारी कहीं से तो उठी है ऐसे में क्या पता वा कई इन खबरों में थोड़ी भी सच्चा आपको बताते हैं फिल्म को लेकर फैली तीन अफवाहें-फभाह एक डैष विल्म खान, जॉन अबराहम, रितिक लोड़ोशन और आमि खान के बाद आखिरकार इस बार धूमटार के विल्म बन शुके हैं सलमान खान लेकिन अब तो अच्छे विल्म ही होंगे वींग दिय अगर डॉन प्रोडियूसर फरहान अखतर मानते हैं तो अफवाग तीन दैश अभिशेक बच्चन का रिप्लेस में रनवीर सिंग इस बार की पुलिस अभिशेक बच्चन जैसी धीली नहीं होगी जो मुंबई में एक चोर को नहीं पकड़ पा रहे हैं और फिर उसे पकड़ लोग शारुक और सल्मान इस प्रोजेक्ट का हिसाब बन सकते हैं धूम चार को लेकर कुछ और डीटेल्स भी हैं जो गाहे बगाहे यूँ ही अफवाहों में सुनाई पड़ जाती हैं डैश शारुक सल्मान होंगे लीड फिल्म के लीड शारुक खान ही होंगे फैन के शारुक सल्मान फिल्म के हीरो होंगे और पूरी तरह से विलेन नहीं हाला कि धूम सीरीज की हर फिल्म का हीरो उसका विलेन ही होता है चाहे वो जौन अबराहम हो रितिक लोशन या फिर आमर खान, तो शारुक का किरदार भी कुछ ऐसा ही सल्मान होंगे टाइगर हाला कि पहले सल्मान को फिल्म ओफर हुई थी लेकिन फिर एक था टाइगर सीक्वल का अनाउंसमेंट हो गया और ये पह हुआ कि सल्मान खान टाइगर जिन्दा है में अपना काम आगे करेंगे वहीं शारुक खान धूम की बाईक संभालेंगे लेकिन अब माना जा रहा है कि वापस सल्मान की इंटरी हो चुकी है परनीती और वानी को अप्रोच फिल्म में हीरोईन के लिए रोल के लिए वानी कबूर और परनीती चोपड़ा को अप्रोच किया गया है हाला कि दोनों ने इस मुद्धे पर अभी तक कोई बात नहीं की है गौर तलब है कि वाणी फिल्हाली अश्राट फिल्म सकी बेफिपरे कर रही है तो परनीती हमेशा से आदित्य चोपड़ा की फेवरिट रही है नो उद्धे चोपड़ा माना जा रहा है कि फिल्म में इस साल उद्धे चोपड़ा भी नहीं रहेंगे अब उनकी जगे किसी को लिया जाता है या फिर उनका रोल खाली छोड़ दिया जाएगा ये देखने वाली बात होगी धूम मचाएगा डॉन? अब देखना है कि क्या शारोखान डॉन बन कर धूम मचा पाते हैं या हमेशा की तरह एक बार फिर से इन अफवाहों पर पानी फिर जाएगा